Introduce me to my sound system.
Hello guys, S P Tech how experiment YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। गाइज आज मैं आपको एक छोटे से साइज का दमदार sound bar बनाकर दिखाने वाला हूँ। इसका जो लुक है वो हमने मार्केट के जैसा रखने का ट्राई किया है और होममेड तरीके से हमने इस ब्लूटूथ स्पीकर को या बोलो sound bar को हमने बनाया है। तो प्लीज़ गाइज वीडियो में लास्ट तक बने रहो। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। तो
चलिए शुरू करते हैं।
सो, यहाँ पर मैं सबसे पहले कुछ इस तरीके का पाइप ले रहा हूँ जो कि पीवीसी का पाइप है और ये कुछ मोटर पंपिंग के काम में आता है, वो वाला पाइप है। तो यहाँ पर मेरे पास ये टुकड़ा पड़ा हुआ था तो मैं इसका यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उससे लीजिएगा। तो यहाँ पर से सबसे पहले हमें करना क्या होगा, ये जो इतना पार्ट है इसे हमें कट करना है। देखिए मैं स्केल की मदद से यहाँ पर लाइन मतलब ऐसे राउंड में ड्रॉ करूँगा ऐसे। तो यहाँ पर देखिए, तो मैं इतना ऐसे पार्ट कट करते जाऊंगा राउंड में, ठीक है। ऐसे ये वाला पार्ट इतना, इसके नीचे से मैं इतने पार्ट को ऐसे कट कर दूंगा। तो चलिए फटाफट मैं ड्रॉ करके आपको कट करके दिखाता हूँ। तो वैसे तो यहाँ पर थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा कट गया है, मतलब ऊपर नीचे कट गया है, तो थोड़ा सा घिस के इसको घिस घिस के लाना पड़ेगा यार, ठीक है। तो फिनिशिंग हम इसकी कर लेते हैं। तो गाइस तो यहाँ पर हमें फिनिशिंग देने के लिए सैंड पेपर नहीं है, तो हमारे पास ये इतना बड़ा सैंड पेपर है, ठीक है, जुगाड़ू वाला, ठीक है, घर का होममेड सैंड पेपर।
वाह क्या सीन है।
सो भाई साहब यहाँ पर इसको मैट फिनिशिंग देने के लिए मैंने इसको बहुत घिस घिस के घिसा, अपने कपड़े भी पूरे घिस लिए।
अबे साले।
तो गाइस अभी ये कुछ इस तरीके का लग रहा है और अच्छे तरीके से इसको हम मैट फिनिशिंग देने का ट्राई करेंगे। अभी देखिए यहाँ से हमें इसको निकालना है, देखिए इस वाले को यहाँ से अंदर से हमें निकालना है, वो इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं है। तो अभी हम इसको थोड़ा सा अच्छे से वॉश कर लेते हैं। इसका ओरिजिनल कलर जो है ब्लैक वाला उसे हम यहाँ पर ला देते हैं।
क्या क्या बोला तूने?
सो दोस्तों तो यहाँ पर देखिए इस चीज़ को मैंने बर्तन के जैसे मांझ करके इसका जो है ओरिजिनल कलर है उसको मैंने जनरेट किया हूँ। यहाँ पर इसका ब्लैक कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आप मुझे कमेंट पे बताओ अभी ये इसका जो फिनिशिंग है वो कैसा लग रहा है। और इसे रखने के बाद इसको यहाँ पर हमें एक स्पीकर ले लेना है। स्पीकर यहाँ पर राउंड में नहीं था पहले से, उसको मैंने सर्कल में कट कर दिया है। इसके साइड साइड में जो स्क्रू से टाइट करने के लिए होल्स थे उनको मैंने कट कर दिया। कैसे कट कर दिया ये क्लिप आप देख लीजिए। हाँ, तो इसी तरीके से मैंने इन सारे इसको जो है राउंड में कर लिया और ये यहाँ पर एकदम फिक्स आ रहा है, मतलब अंदर जा रहा है। तो कोई बात नहीं, हम इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर ऐसे फिक्स करवा देंगे। तो किसी के ग्लू गन की मदद से
अरे कहना क्या चाहते हो?
हम इसको ऐसे ऐसे चिपका देंगे अंदर की ओर, मतलब ऐसे, ठीक है, एकदम फिक्स। और यहाँ पर ये फिक्स तो बैठ ही रहा है। तो फिर उसके बाद यहाँ पर हमें एक चीज़ लेनी है, पीवीसी पाइप की सीट लेनी है। इसके लिए यहाँ पर हमें मेज़रमेंट करना है। इसके जो है बैक साइड का हमें कवर कट कर लेना है। देखिए हाँ, तो इसको हमें कट कर लेना है। सो, यहाँ पर देखिए हमने इसको एकदम सर्कल में कट कर दिया है और ये इसके पीछे में एकदम फिक्स बैठ रहा है। देखिए देखिए अच्छे तरीके से। तो इसको हमें निकाल लेना है अभी। और ये जो Bluetooth module है, हमें Bluetooth module लेना है। देखिए ये मुझे एक सौ नौ रुपये का Bluetooth module पड़ा है, मार्क मैंने ऑनलाइन मार्केट से ख़रीदा इसको। तो आप अगर बाय करना चाहते हैं तो मैं इसकी लिंक आपको दे दूंगा, आपको इसे कहाँ से ख़रीदना है ये भी मैं आपको इस उस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि मैंने इसको कहाँ से ख़रीदा। और अभी क्या करना है, इसके ऊपर हमें ड्रॉ करना है और इसके जो पॉइंट है हमें यहाँ से बाहर निकालने हैं। इसकी ये जो ये जो है इनको हमें बाहर निकालना है, बाहर की ओर। ऐसे अंदर ये लगा हुआ रहेगा तो इसको हमें बाहर से निकालना है। तो यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेते हैं और फिर कटिंग करते हैं।
A few minutes later.
सो, यहाँ पर हमने इसके शेप का जो है इसको कट कर लिया है। और अभी जो है हवा चल रही है गाइस, तो मैं सोच रहा हूँ कि वॉइस ओवर करूँ आगे का वीडियो। तो यहाँ पर इस बैटरी को यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ इसको पावर देने के लिए, जो कि मोबाइल की बैटरी है। और यहाँ पर ये हमारा स्पीकर। तो अभी हम इसका कनेक्शन करते हैं। सबसे पहले हमें स्पीकर में दो वायर कनेक्ट कर लेने हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर स्पीकर में दो वायर हमने कनेक्ट कर लिए। अभी हमें वैसे ही बैटरी में वायर कनेक्ट कर लेने हैं। यहाँ पर देखिए पॉजिटिव नेगेटिव बैटरी पे ही लिखा होता है, तो वैसे ही हमें वायर भी कनेक्ट कर लेने हैं। तो पॉजिटिव के लिए यहाँ पर मैं ब्लू वायर का यूज़ कर रहा हूँ और ब्लैक वायर का आपको पता ही है नेगेटिव। तो यहाँ पर इसको बैटरी पर भी हम कनेक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पर बैटरी का भी कनेक्शन हो गया है। और अभी जो है हम इसको स्पीकर को पहले सेट कर देते हैं। यहाँ पर देखिए हवा के कारण थोड़ी सी आवाज़ मेरे खरखर आ रही होगी, तो उसके लिए माफ़ करना। अभी मैं वॉइस ओवर करना चाहता हूँ,
तो करना।
तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो ऐसे हवा के कारण, ठीक
परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से।
ठीक है।
तो यहाँ पर हम Speaker को सेट कर देंगे पहले, और फिर उसके बाद ये इस बैटरी को, और फिर इसको इस Bluetooth module को यहाँ पर इसका इन दोनों का कनेक्शन यहाँ पर करेंगे। देखिए मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, बैटरी का कनेक्शन हमें इस रेड वाले पॉइंट पे करना है, नेगेटिव पॉजिटिव देख करके, और इस पर हमें Speaker को लगा लेना है, बीच वाले को छोड़ देना है। और अभी मैं आपको कनेक्शन करके दिखाता हूँ डायरेक्ट। सो यहाँ पर हमने Speaker को सेट कर दिया है अच्छे तरीके से, और अभी जो है हम इनका कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन करना बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर Bluetooth module के सर्किट में ही सब कुछ मेंशन किया होता है। यहाँ पर देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, ये रेड वाला पॉइंट पे यहाँ पर बैटरी लगता है, मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है नेगेटिव और पॉजिटिव, ये है हमारी बैटरी जिसका नेगेटिव पॉजिटिव वायर मैंने आपको दिखाया था कनेक्शन करके। तो यहाँ पर हम इसको ऐसे चिपका देंगे, मतलब शोल्ड कर देंगे। तो ये कनेक्शन बहुत ही सिंपल है यहाँ पर। सो यहाँ पर बैटरी का कनेक्शन हो जाने के बाद अभी हम Speaker का कनेक्शन करेंगे। Speaker का कनेक्शन भी बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर इस लास्ट वाले में Speaker के वायर लगेंगे। तो यहाँ पर दो टर्मिनल्स है। यहाँ पर Speaker में कोई भी नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होता, सिर्फ बैटरी में नेगेटिव पॉजिटिव होता है। वो ध्यान से आपको करना है, नहीं तो सर्किट यहाँ पर ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर हमें बैटरी मतलब Speaker के वायर भी कनेक्ट कर लेने हैं। सो दोस्तों, तो यहाँ पर हमारा सारा कनेक्शन जो है वो कंप्लीट हमने कर लिया है। और अभी देखिए यहाँ पर मोबाइल की बैटरी को यूज़ करने के दो कारण हैं अच्छे अच्छे, जो कि आपके पास ये बैटरी मोबाइल की बैटरी अवेलेबल जल्दी से हो जाएगी और आपके पास है अभी तो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना। और दूसरा मतलब वो बैटरी भी छोटी होती है, इसकी वजह से वो अच्छे तरीके से कहीं भी घुसेड़ दे सकते हैं अपन, मतलब डाल दे सकते हैं। और अभी जो हमने ये पीस कट किया था उस ऊपर से कवर करने के लिए, तो उसको हमें यहाँ पर Bluetooth module जो हमने सेव कट किया था उसका वहाँ पर हमें उस Bluetooth module को सेट कर देना है। और जो इनकी गैपेज वगैरह बन रही है वो मैं ग्लू गन की मदद से भर दूंगा। और ये अभी कुछ इस तरीके से फाइनल लुक में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, तो अभी जो है मैं इसको ग्लू गन से अच्छे तरीके से फिक्स कर दूंगा। और आपको यहाँ पर कोई भी कंजूसी नहीं करनी है, ग्लू गन को आपको अच्छे से भरना है, ठीक है। ख़त्म भी हो जाएगा तो भी चलेगा, दस रुपये की ख़रीद के लाना, लेकिन इसको अच्छे तरीके से फिलअप कर लेना, ठीक है। और अभी जो है मैं आपको एक चीज़ क्वेश्चन पूछता हूँ, आप उसका आंसर सही से देना। जो मैं वीडियो में रियल आवाज़ बोलता हूँ वो आपको अच्छी लगती है, या फिर मैं वॉइस ओवर करता हूँ वो आपको अच्छी लगती है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि यहाँ पर मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ। मुझे वॉइस ओवर अच्छा नहीं लगता और करने में उतना मतलब टाइम नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा और भी ज़्यादा काम बढ़ जाता है, इसके लिए मुझे वॉइस ओवर करना अच्छा नहीं लगता। फिर भी मैं करता हूँ क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे रीजन्स हैं, ठीक है। और अभी भी आपको थोड़ा सा नॉइस वगैरह आ रहा होगा, अभी भी थोड़ी थोड़ी हवा चल रही है, फिर भी यहाँ पर मुझे वीडियो शूट करना है, क्या ही करूँ अभी, और आपको वीडियो देना है तो ऐसा करना पड़ता है। तो मुझे कमेंट पे ज़रूर से बताना। चलिए ये सारा काम हो जाने के बाद ये अभी फाइनल लुक में आ जाएगा और इसको हम अच्छे तरीके से पूरा सेट कर देंगे। सो दोस्तों, तो यहाँ पर इसका जो है फाइनल लुक आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आ रहा है। तो अभी हम फटाफट बिना टाइम गवाए इसकी हम टेस्टिंग करेंगे। सबसे पहले तो मेन बात ये है, और यहाँ से है बटन जो है वो है, इसे ऑन हम यहाँ से कर लेंगे, देखिए।
Bluetooth mode.
और अभी हम यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेते हैं। मेरे पास ये वाला मोबाइल है, कोई सा भी आपको मोबाइल, तो ये ऑटो कनेक्ट था, मैंने पहले कनेक्ट कर दिया था तो हो गया।
Connected.
अभी अभी कुछ प्ले करके दिखाता हूँ मैं आपको। काफ़ी दमदार साउंड है यार गाइस।
ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਨੀ ਮੈਂ ਡਾਕੂ, ਨੀ ਮੈਂ ਡਾਕੂ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਦਾ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਆਖੇ ਉਹ ਖੋ ਲੈਣਾ। ਨੀ ਮੈਂ ਡਾਕੂ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਦਾ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਆਖੇ ਉਹ ਖੋ ਲੈਣਾ।
सो गाइस, तो यहाँ पर बहुत बजा लिया। अभी जो है इसकी हम थोड़े से फीचर्स जान लेते हैं। तो यहाँ से ही हम इसे ऑफ भी कर सकते हैं, ऑन ऑफ, ठीक है। और यहाँ से मैं गाने को चेंज भी कर सकता हूँ।
Bluetooth mode.
यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है, इसे हम आगे पीछे ले जा सकते हैं गाने को।
Connected.
देखिए स्टार्ट हो गया। तो भाई बंद हो जा। तो यहाँ पर ये है ए you x cable, देखिए ये, और यहाँ पर मेमोरी कार्ड है, एफ एम का यहाँ पर दिया हुआ है, वो भी आप कर सकते हैं सेटिंग करके। और यहाँ से यू एस बी केबल भी दिया हुआ है। और यहाँ पर मेन पॉइंट कि ये बैकअप कितना देगा, चार्जिंग इसको करना कहाँ पे है, यहाँ पर चार्जिंग का पॉइंट दिया हुआ है। और मोबाइल की बैटरी आप अच्छी अच्छी वाली यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा बैकअप भी दे जाएगा। इसको मैंने कल से अभी बजा रहा हूँ इसको, तो काफ़ी अच्छा बैकअप ये दे रहा है और काफ़ी बजा लिया हूँ, कल से मैं इसको बजा रहा हूँ, ठीक है। इसकी चार्जिंग भी करके दिखा देता हूँ। तो मेरा लाइट ऑफ करके दिखाता हूँ, देखिए रेड लाइट यहाँ पर जल रही है, ये चार्ज भी हो रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का आप जो है अपने घर पे बना सकते हैं और काफ़ी अपना खर्चा जो है वो बचा सकते हैं। तो प्लीज़ गाइस मुझे कमेंट पे बताना कि आपको ये sound bar कैसा लगा या फिर ब्लूटूथ स्पीकर कैसा लगा।